हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 13.4 प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं क्या है। Find the probability distribution of the number of success in two toss of a die where a success is defined as. यहाँ पे देखो उसने क्या कहा है कि एक डाई को टू टाइम्स आपको टॉस करना है और यहाँ पे सक्सेस और अनसक्सेस को डिफाइंड किया हुआ है। सक्सेस क्या है, नंबर ग्रेटर देन 4, और सेकंड वाले केस में क्या लेना है हमें, 6 appear on at least one die. तो यहाँ पे दो केस हमें दिए हैं, दोनों के अंदर हमें सक्सेस और अनसक्सेस को अपना फाइंड आउट करके प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड आउट करना है। तो देखो कैसे करेंगे, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ध्यान से करना है, अच्छे से कंसेप्ट समझाऊंगा, बिल्कुल अच्छे से देखो। यहां पे सबसे पहले देखो हमें क्या कहा है, नंबर ग्रेटर देन 4। अब कोई भी आप डाई को टॉस करते हो तो उस डाई के ऊपर नंबर ग्रेटर देन 4 कौन कौन से होंगे, 5 और 6, दो ही नंबर होंगे। और नंबर लेस देन 4 क्या होंगे, 1 2 3, और 4 भी हमारा लेस देन में काउंट होगा क्योंकि इक्वल टू उसने नहीं बोला है यहाँ पे। ओनली ग्रेटर देन नंबर 4 जो है हमारे सक्सेस के अंदर काउंट करने हैं। तो यहां पे देखो हमारे पास क्या होगा, success means, success means number greater than 4, number greater than 4, तभी होगी हमारी सक्सेस। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस देख लो बच्चों क्या होगी, 4 से ग्रेटर नंबर कौन सा है, 5 और 6, 2 ही नंबर है, तो 2/6 प्रोबेबिलिटी होगी सक्सेस की। अनसक्सेस की निकालनी है, यहां पे क्या आ गया 1/3। प्रोबेबिलिटी ऑफ not success लिख लो या अनसक्सेस लिख लो, जैसे आप लिखना चाहते हो वो लिख सकते हो। तो not success में क्या आ जाएगी हमारी प्रोबेबिलिटी, या तो 1 माइनस वन बाई थ्री कर लो तब हो जाएगी, या फिर 4 नंबर ऐसे होंगे जो हमारे क्या होंगे, ग्रेटर देन 4 से कम होंगे, मतलब 4 से ज्यादा नहीं होंगे, मतलब 1 2 3 4 ये 4 नंबर होंगे। 4/6 मतलब कितनी आ गई यहाँ पे प्रोबेबिलिटी, 2/3 आ गई। सक्सेस की प्रोबेबिलिटी 1/3, not success की प्रोबेबिलिटी 2/3। अब यहां पे देखते हैं हमारे पास जो रैंडम वेरिएबल है उसकी पॉसिबल वैल्यूज क्या होंगी। X is, X be the number of success. X क्या है, रैंडम वेरिएबल है, किसको डिनोट कर रहा है, नंबर ऑफ सक्सेस को। तो एक्स की पॉसिबल वैल्यू क्या क्या हो सकती है, 0, कि मतलब दो, दो डाइस को आपने रोल किया और दोनों पे हमारा नंबर लेस देन 4 आ गया। फिर किसी एक डाई पे भी ग्रेटर देन 4 आ सकता है और किसी दोनों डाइस पे भी हमारा क्या हो सकता है, ग्रेटर देन 4 भी आ सकता है हमारा। दो डाइस आपने क्या करनी है, रोल करनी है, नंबर ग्रेटर देन 4 देखना है। मान लो आपने पहली डाई को रोल किया, उस पे नंबर आ गया 2, दूसरी डाई को रोल किया उस पे आ गया 1, तो हमारी सक्सेस क्या हो गई, 0।
फिर हमने दोबारा रोल किया, उसमें एक पे आ गया हमारा ग्रेटर देन 4, एक पे आ गया लेस देन 4, तो एक बार सक्सेस मिली। दोनों बार ग्रेटर देन 4 भी आ सकता है तो 2 बार सक्सेस मिली। तो ये हमारी क्या हो जाएंगी, रैंडम वेरिएबल की पॉसिबल वैल्यूज हो जाएंगी। अब यहां पे देखो सबसे पहले probability of x equal to 0, मतलब जब हमें एक बार भी सक्सेस नहीं मिलेगी उसकी प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी है। मतलब पहले वाले पे भी not success होना चाहिए एंड सेकंड वाले पे भी क्या होना चाहिए, not success होना चाहिए। दोनों केस में हमारे को कोई भी सक्सेस नहीं मिल रही है, मतलब दोनों बार हमारा नंबर जो है लेस देन 4 आ रहा है, तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, not success की क्या थी हमारी 2/3, सेकंड केस में भी 2/3, तो क्या आंसर आ गया यहाँ पे 4/9 प्रोबेबिलिटी आ गई हमारी किसकी, यहाँ पे एक बार भी सक्सेस ना मिलने की। फिर probability of x equal to 1 की देखते हैं। एक्स इक्वल टू 1 का मतलब है कि एक बार हमें सक्सेस मिलेगी और दूसरी बार हमें अनसक्सेस मिलेगी। वो कैसे हो सकता है, दो कॉम्बिनेशन बन सकते हैं उसके, इसलिए यहां पे कॉम्बिनेशन के फॉर्मूले यूज होते हैं। ठीक है, देखो कैसे बनेगी, मैं एक बार समझाऊंगा फिर उसको कॉम्बिनेशन से भी करके दिखाऊंगा। प्रोबेबिलिटी ऑफ, मान लो फर्स्ट पे मिल गई सक्सेस, सक्सेस के साथ हमारे पास मिल गई एंड not success. ऐसा हो सकता है फर्स्ट पे सक्सेस मिल जाए डाई पे, सेकंड पे not success मिल जाए, और साथ में ये भी तो हो सकता है प्लस में प्रोबेबिलिटी ऑफ पहली पे not success आ जाए और दूसरी पे हमारी क्या हो जाए, सक्सेस हो जाए। पहली डाई पे हमारा लेस देन 4 आए, दूसरी पे भी तो ग्रेटर देन 4 आ सकता है, दोनों केस हमारे हो जाएंगे। तो यहाँ पे दो कॉम्बिनेशन बन गए। इस तरीके के कॉम्बिनेशन को सोल्व आउट करने के लिए हम कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस क्या थी 1/3 मल्टीप्लाई not success की 2/3, फिर प्लस में not success की 2/3 और सक्सेस की 1/3। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आ गया 2/9 प्लस 2/9 मतलब कितना आ गया 4/9 आ गया। अब इसको हम प्रोबेबिलिटी उससे कॉम्बिनेशन से कैसे सोल्व आउट करते हैं, एनसीआर, यही फॉर्मूला होता है। अब देखो कितनी बार टॉस हो रहा है हमारा, 2 टाइम्स मैक्सिमम। यहां पे क्या है, 2 टाइम्स रो, रोल कर रहे हैं हम डाइस को, तो 2C success एक बार मिली हमें, 2C1 लेंगे, मल्टीप्लाई बाय सक्सेस एक बार लेनी है तो प्रोबेबिलिटी क्या होगी उसकी 1/3 और not success की प्रोबेबिलिटी 2/3। इसको सिंप्लीफाई करोगे ये भी किसके इक्वल आएगा, 4/9 आएगा। तो ये होता है हमारा कॉम्बिनेशन यूज करके। कॉम्बिनेशन समझ में आ गया ना कि पहले पे सक्सेस दूसरे पे not success. ये भी चांस हो सकता है कि पहले पे not success दूसरे पे सक्सेस। तो ये दो कॉम्बिनेशन बन गए। इसको सिंप्लीफाई करने के लिए हम कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला यूज करते हैं। उससे आगे हमारी प्रोबेबिलिटी 4/9। थर्ड केस देखते हैं अब।
थर्ड केस में क्या हो जाएगा हमारा probability of x equal to 2, कि हमने दो बार डाई को रोल किया और दोनों बार हमें सक्सेस मिल गई, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, probability of success, first die पे भी सक्सेस मिली और सेकंड डाई पे भी हमें क्या मिली, सक्सेस मिली। ठीक है, तो देखो क्या आ गया यहाँ पे, प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस क्या होगी हमारी, ये पी लिखने की जरूरत नहीं है। सक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्या थी हमारी, one by three multiply one by three, तो टोटल प्रोबेबिलिटी क्या आ गई, वन बाय नाइन आ गई। ये हो गई हमारी probability distribution of a two dice rolling की। अब सेकंड वाले पार्ट पे चलते हैं बच्चों, क्या है, 6 appears on at least one die. यहां पे क्या कहा है उसने कि किसी एक डाई के ऊपर एटलीस्ट 6 आना चाहिए हमारा। तो हमारे रैंडम वेरिएबल की वैल्यूज क्या हो जाएंगी, यहां पे पहले लिखेंगे हम x is 4 6 on 1 die, तो हमारी x की पॉसिबल वैल्यू क्या हो जाएंगी, या तो हमारा क्या होगा, एक भी हमें सक्सेस नहीं मिलेगा, या फिर हमारा क्या होगा, किसी एक पे हमारा 6 मिल जाएगा। तो 0 और 1 प्रोबेबिलिटी होगी हमारी किसकी, यहां पे x की रैंडम वेरिएबल की। यहां पे देखो x probability of x equal to 0, भाई दो डाइस को हम रोल कर रहे हैं, ठीक है, ऐसा भी तो हो सकता है कि दोनों की डाई, दोनों डाइस पे कभी भी हमारा 6 ना आए। पहली डाई रोल किया मान ले 3 आ गया, दूसरी डाई को रोल किया हमने 4 आ गया, तो हमारी 6 आने की प्रोबेबिलिटी क्या हो गई, 0। तो वो केस भी तो लेके चलेंगे रैंडम वेरिएबल पे, probability of x equal to 0 का। तो यहां पे क्या हो जाएगी, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट सक्सेस का, या फिर सक्सेस नॉट अचीव्ड, ऐसे भी लिख सकते हैं, सक्सेस नॉट अचीव्ड, या फिर ये लिख सकते हैं नॉट सक्सेस। तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, यहां पे देखो बच्चों, यहां पे समझने की बात है, हमने क्या कहा है कि एक भी डाई के ऊपर 6 नहीं आना चाहिए। ऐसे कितने हमारे यहां पे पेयर बनेंगे, देखो एक तो ये पेयर बनेगा 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6, 6 पेयर बन गए। ऐसे ही फिर क्या बनेगा हमारा 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6, 6 6 दो में आ रहा है, तो हमारे पास टोटल कितने बन गए पेयर, 11 पेयर ऐसे बन गए जिसमें 6 आ रहा है हमारा एक बार, एक बार एटलीस्ट एक बार हमारा 11 पेयर ऐसे हैं जिसमें 6 आ रहा है। तो जिसमें 6 नहीं आ रहा है वो कितने पेयर बच गए, दो बार डाई रोल करते तो टोटल तो हमारे 36 सैंपल स्पेस होते हैं, उसमें से 11 माइनस कर दिए कितने बच गए, 25 पेयर ऐसे बच गए जिसमें एक बार भी 6 नहीं आएगा। तो नॉट सक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, 25/36।
समझ में आ गई या नहीं आ गई? दूसरे केस में देखते हैं अब क्या कहा है उसने, probability of x equal to 1 कि एक बार हमें सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी। तो यहां पे देखते हैं probability of success achieved, success achieved, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी बच्चों? 11 केस ऐसे थे हमारे जिसमें हमें 6 अचीव हो रहा था, तो सक्सेस की निकालनी है तो 11/36 ये प्रोबेबिलिटी हो जाएगी हमारी 6 अपीयर होने की। बस ये बन गई हमारी प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। क्लियर हो गया क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.